अगला चेप्टर है अध्यादो जीव जगत का वर्गिगरन अर्था बाइलेजियर क्लास्पेशन ऑफ एनिमल और्गनेज ठीक है इसके अंतर का जो हमारी टॉपिक है होए है मोनेरा केंग्ड़म प्रोडिस्टा केंग्ड़म फंजाई केंग्ड़म प्लांटी केंग्ड़म एनिमलिया केंग्ड़म वाइरस वाइरोइट्स तथा लाइकेई देखेगा इंपूटेंट पॉइंट हम हाइलाइट करेंगे ज़ता तो आरम से जो माना है उसन सजीव प्राडियों के वर्गिगरन की अनेक प्रयास के वैग्यानिक माप दंड़ों की जगह सहज प्राणिक माम दंडों का उप्योग सर व्रिथम अरस्त ने किया उन्होंने पादपों को सरल आकारकी लक्षणों के आधार पर ब्रक्स जाड़ियों साख में वर्गिगरन लाल रक्त कड़ीकाओं की उपस्ति अथ्वा अनुपस्तित के आधार पर किया लीनियस के काल में सभी पादप और प्राणियों के वर्गिरन के लिए द्वी जगत पद्यती टू के इंगनम सिस्टम क्लास्रिकेशन विक्सित किया था लीनियस ने और द्वी जगत पद्यती में उन्होंने जो है क्रमसर प्लांटी पादप और एनिवेलिया प्राणि संभव नहीं था पाधब प्राणी पर अधारी दिया वर्ग करण आसान सरलता से समझने कि बहुत से जीवधारियों में जो है अलग अलग वर्गों में इनका अध्यन करना संभव नहीं था इसी करण यह अत्यन लंबी समय के लिए आकारिक के साथ साथ कोश्यावित्ति के लक्षन पोसण विदी आवास प्रजन की विदियां और विकासी संभन को भी समाहित करने के आवसकता है महसुत के जाने लगी और समय के सासां जो है सजीयों के वरिकरण की पध्यति में अनेक परिवर्तन आए पादब एवं प्राणी जगत के वरिकरण की इन कठिन पध्यतियां जिसमें समलित समों जीवधारे में होने वाली परिवर्तन सामिल ने सदा यह समिस्ट होते रहेंगी जैसे जैसे नई खोजी होंगी तो इसकत देखते जो है जीवधारे के विविन जगत की सेंक्याय में उसके लग्समों की विविन ने बैग्यानों के द्वारा अलग-अलग आख्या की गई है जो अब यहां पर आप देख सकते हैं पांच जगत क्लास्पिकेशन जो मोस्ट एक्प्टेड है 1969 में आरेज बीटिकर द्वारा है पांच जगत वर्गरण की पद्धती प्रतावित की गई इस पद्धती के अनुसार जो है समलित की जाने वाले जो जगत हैं उनके नाम है मोनेरा, प्रोडेस्टा, पंजाई, प्लान्थी और एनिमेलिया और इनका करण पद्धित के प्रमोग, मांधन प्रतिक है अब इन जगत के विविन लक्षणों के तुलनात विरण आप हैं तो जो लक्षण यहां पर आप देख सकते हैं और पांच जगत लक्षण कोसिका प्रकार, कोसिका बित्ती, कोसिकी इंद्रक्जली, काय संदस्ना, पोस्ण क प्रोटेस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया अपर्स देखते हैं कोसिका प्रकार, कोसिका बित्ती के अगर हम बात करें तो मोनिरा में सेल्लोज रहित होती है, बहुत सेक्रेट प्लस एमिनो असे उसमें प्रेंट होते हैं, प्रोटेस्टा में कुछ में उपस्ति होती है, फंजाई में उपस्ति होती है, सेल्लोज की जगह उसमें होता है, ठीक है, सेल्लोज नहीं होता है, और प्लांटी में सेल्लोज सहित उसमें सेल्लोज प्रेंट होता है, और एनिमेलिया में सेल्लोज अनुपस्तित होती है, ठीक है, रहित मतलब उसमें अपस्तित हो पंजाई प्लांटी अनिमेलिया में आप देख सकते हैं बहुत उसकी उतक अंग उतक और अंग कंत्रत आई जाते हैं पोस्ट ने भी दिखी बात करें स्वपोसी रसायन सब्सक्राइब प्रपोसी म्रत बुक्सियर परजीवी होते हैं मोनेरा प्रोटेस्टा स्वपोसी मृध में प्रपोसी उप्रपोसी होते हैं प्रपोसी प्राणी संभोजी मोंेरा में मां कि सब में निस्टेशन होता है कि उप्पंजाई प्लांटी और इनिमेलिया में में पांच वरिकरण से जुड़े मुद्दे धारणों पर विचार करेंगे जिनमें वरिकरण की अपद्धिती काफी प्रभावित है ठीक है इस से पहले कि जितने भी वरिकरण की अंतरगत जो किया गया जिसे बैक्ट्रिया है ब्लू-ग्रीन एलगी है नीलहरी सेवाल फंजाई मौस फ जो त्री डोमेंड सिस्टम आफ क्लासिक असन तीन अनुषेदी पद्धिती जो भी प्रिस्तावित की गई थी जिसमें मोनेरा जगत के दो अनुषेद्र में वरिकरण के अधा और सारे यूकरियोट को तीसे अनुषेद्र में रखा गया था एक सस्ट जगती वरिकरण इसमें रखा गया था इश्पध्यति के अनुसार एक होसी की जीव को बहुत की जीव के सांद रिक्षित किया गया था जैसे क्लेमाइडवनास इस पैरोगेरा सहवाल वरिकरण में कवक जैसे परपोसी और हरित पादब जैसे स्वपोसी के बीज भी विवेद नहीं किया गया जीवधारियों को मोनिरा में तता एक कोस्त की जीवधारियों को प्रोडिस्टा जगत कंद्रगत रखा गया है इनकी कोसगावित्तन नहीं पाय जाती है इस फिरकार इस पद्यति में अनेग जीवधारें को एक साथ रखा गया है जिनने पहले की पद्यतियों में अलग अलग रखा गया था ऐसा वरिकरण के महाप दंडों में परिवर्तन के करण हुआ इस फिरकार परिवातन भवसमें भी होते रहेंगे समय समय के साथ वरिकरण में ऐसी सारी पद्यतियों का त्रियास किया गया जो ना सिर्फ आकरेक और काय की प्रजन संबंधि बल्कि वह जाति व्रति और विकासी संबंध पर भी आधारित होती है फैलड़ जन्य घाप आक्प देखे साक सब्सक्राइब। मों की सब्सक्राइब। दर्गत आते हैं ये सुक्सम जीव में सरवादी सिंख्या में होते हैं और लगवक सभी इस्थानों में पाई जाते हैं मुट्टी वर मिट्टी में सैक्नों परिकार के बैक्ट्रिया देखे गए हैं ये गर्मजल के जरने मरुस्तल वर्फ एम गहरे समुद्र जैसे विशम प फोलाकार कोकस उन्हें से कोकाई कहीं इस चड़ाकार बैसलास बैसलाई कॉमा आकार के वाइब्रो आकार के जिसे विपरिया तता सरविल आकार जिसे इस से लम कहा जाता है छी कि आप यहां देख सकते हैं जो बहुनरा जगत के अंदरकत बैक्ट्रिया आते हैं उनको चार सब्सक्राइब देख सकते हैं इनकी संदसना के आधार पर आगे देखते हैं संदसना में बैक्ट्रिया में बहुत सारी विवित्ताइं पाए जाते हैं अपना भूजन अकार्बनिक पदार्थ से बना लेते हैं और प्रकास संसेशन में सपोसिव होते हैं और रसायन संसेशी में सपोसिव होते हैं अगर प्रकास सुसेशन में होता है तो अगर नहीं होगा तो यह रसायन का यूज करके अपना भूजन नहीं भी बिनाते हैं अपी तू भूजन के लिए अन्य जीधारियों यह उम्रत कारणिक पदार्थवा भी निर्वर रहते हैं अगला देखते हैं जो बैक्ट्रिया का ट यहीं लग्समें प्रतिकूल अवस्ताव में जीवित रहने के लिए उतरदाई बनाता है मैसरेजन मैसमें अनेक रूमिनेंच जुगाली करने वाले जो जीव होते हैं गायत थे मैस इनकी आत में पाय जाता है और और से मीथियन गैस का पादन करता है अगला है यूबैक्ट जो है इसके वास्तिक बेक्ट्रिया भी कहते हैं और इसके पहचाने कठोर को सब्सक्राइन एक कफ साब के दवारा की जाती है जिसे ब्लू ग्रीन एलगीवी कहते हैं इसमें जो क्लोरोफिल पाय जाता है क्लोरोफिल के यह उच्छब पादब में पाय जाने वाले इनकी कोलोनिय में प्लायहज जैलिनूमा आगार से ढखे रहते हैं जो प्रदुसरों जल में फलते फोलते हैं बैक्ट्रिया जैसे नौस्टॉक एनाबीना यह नैट्रोजन फिक्स करते हैं इनमें एक विसे सबस्तना पाए जाते हैं को सिखाओंगी जिससे हिट्रोसिस्ट ट पादित करते हैं इन नैट्रोजन फास्फोरोस ऐरन एम सलफर जैसे पूसप के पुनरचक्रन रिस्टाइक्लिंग में भी महत्तपूर्ण निकूमी का निवाद है परफोसी बैक्ट्रिया प्रिक्रति में बहुत मात्राइं पाई जाते हैं इनमें अधिकतर महत्तपूर्ण अब घटक हैं इन परफोसी बैक्ट्रिया में अनिक जो है मनुस से संबनेत गतिवीदियों पर महत्तपूर्ण प्रिभाव डालते हैं दूसरे दही बनाने में प्रतिजाईवी के उत्पादन में लेग्यूम जो डाल वाले पौंदे होते इनकी जड़ों में नैट्रिक्रन में सयकते हैं पर बैक्ट्रिया रोखजणक भी होती हैं जैसे प्रिनेस के क्धिवाजन के दोरा प्रजनन होता है कभी कभी विप्रीथ परिस्तियों में विजान बनादे यह लेंगिक जनन भी गरते हैं जिनमें एक बैक्ट्रिया से दूसरे बैक्ट्रिया में DNA का इसना अंतरन होता है आप यहां देख सकते हैं ठीक है विवक्त हुआ बैक्ट्रिया लिखा गया है आप यहां देख सकते हैं हमने आप पताया कि जो बैक्ट्रिया होता है उसमें जनन अर्फा जो प्रजन होता है को उसका वाजिन के द्वारा होता है ठीक है एक उसका से दो बंदी है अगला जो है आरेच्प टेकर का किंग्डम हमें पढ़न है मोनेरा की बारे में देख लिए अब है किंग्डम प्रोटेस्टा जगत सभी एक को की युकरियोटिक को प्रोटेस्टा जगत के अंतर्गत रखा गया है लेकिन इस जगत की ठीक से सीमयन अधारित नहीं हो पाई है मत्तब एक जीव इधारी के लिए जैसे कोई जी प्रिकास नसे सी प्रोटेस्टा होगा तो वही दूसरे के लिए पादब भी हो सकता है अब जो गिंग्डम प्रोटेस्टा है प्रोटेस्टा जगत के अंतरगत जो रखे गए हैं समोह हो वह हैं अब देखते हैं इसके मेमबर्स फर्स क्राइजोफाइट है इस समों के अंतरकत आते हैं डायटम और डेस्मीड तथा सुनहरे सेवाल आते हैं यह स्वच जली एम लवड यह अर्था समुद्री पर्यारवन दोर में पाई जाते हैं अत्यांत शुक्षम होते तथा जल्धारे के साथ बहते रहते हैं जो डायटम होते हैं इनकी कोशिका से जो और से बहुत बड़ी मात्रा में रह जाते हैं और करोड़ों वर्थ सबाद जमा होने के वाद एक म्रदा बनाते हैं जिसे के लिए डायटमेसियस अर्थ ठीक है डायटमी म्रदा करने के कारण इस म्रदा का उप्योंग पॉलिस करने तेल सिरफ निश्पन्दन और बहु जाते हैं इनकी कोसिगा भित्ति के बाहिस सतय पर सैलिलोज की कड़ी पट्टियां होती है जो अधिकतर डाइनो फ्लेजलेट होते हैं इसमें दो फ्लेजिला होते हैं दो कख्षा पाई जाते हैं एक लंबवत और दूसा अनुक्रास जो भित्ति की पट्टिगाओं के अगला है यूगली नौइज अधिकांग्स जिसमें जो आते हैं वह स्वच्च जल में पाई जाते हैं और इस तर जल में भी पाई जाते हैं इनकी कोसिका विच्ति की जिगए एक प्रोटिन युक्ति पदार्त होता है पहली कल कहते हैं जिसे और इसकी संदसना को लचिला दो इसमें कख्षा पाई जाते हैं जिन में एक छोटा और दूसरा लंबा होता है यह अगर नहीं है तो प्रिकास तो यह सुख्ण जीओं का सिकार करके परपोस्टि की तरवियोहार करते हैं अब देखिए जो यूग लिना होता है कनेक्टी लिंक होता है प्लांट और एनि प्रतिकूल परिस्ति प्लाजमों डियम जो कई फिट तक लंबा हो सकता है और अगर प्रतिकूल परिस्ति में हैं तो यह बिखर कर सिरों पर विजानु युक्त पलनकाय बॉडिंग बनाते हैं और इन विजानु का परिक्षेपन वायु के साथ होते रहता है अगला है जो प्रोटो जवाइश का मेंबर है वह है प्रोटो जवाइश कर देखेंगे अगला है प्रोटो जो जो परवक्सी अधा परजवी के रूप में रहते हैं पुराणियों के पुरातन समंद्ध है इनका और जो प्रोटोजवा होते हैं चार समों में बाट अगया अगेन यहां से दिखेगा कौन-कौन से अमिबॉइट फ्रैसिलेटेटेड और इस वरोजोवन फस्ट है मुभी प्रोटोजवा यह स्वच्च जली समंद्री एयों म्रदा में पाई जात अगला है कख्षावी प्रोटोजवा समों के सद आथ्म परज्यूवी होते हैं ठीके इनके उस्टिखा पाई जाते है इसे लिफाजीवी प्रोटोजवा बिमारी के कारण होता है जिसने निदरालूि ब्याधी नावर कहते हैं नेक्स्ट पकसाभी प्रोटोजवा यह जली और अत्यन्द सक्रिक गतिवाले जीवें होते हैं अजारो के संक्रमें इसमें फ्लैजीला पाए जाते हैं और इसमें गुहा होते हैं जिसे खाना खाते हैं घ्लेट कहते हैं इसका एक्जामबल है पैरामेसीम नेक्स्ट और स्फत्व जवन इसमें विविथ यulle जीव जाते है जिनका जीवन चक्र में saṅक्र ब्धान करने योग विज्ञ जैसे वस्तवधा यावस्तिया आफ़ जाता है जिसे जो malaria परजुवी है जिसके करण मानो प्रजाति में बहुत संठ्यमागात भुएक फंजाई कवक जगत जो कवक जगवत थे इसमें परपोसी जीओ में फंजाई की कवक का विसेज अधुतिस्तान है इसकी आगरकिट्रीवास इस्तान हैं यह जो है नम रोटी वह सड़े हुए फलों में देखा आप देखा हुगा इनको कवक को ठीक है जो सान तक छत्रक जिसे मस्रूम तथा कुकुर्मुता जिसे टोड स्टूल कहते हैं यह भी फंजाई ही हैं सरसो की पत्तियों पर इसते सबे धबे परजीवी फंजाई के कारण होते हैं कुछ एक कुस की फंजाई जैसे इस्ट जो एक कुस की फंजाई होता है और जिसका उपयोग रोटी तथा बेर बनाने में किया जाता है अन्य फंजाई पौधों तथा जन्तूं के रोगों के कारण होते हैं उधारण के लिए जो गेहों में किट रोग होता है वह पक्स नि जैसे कि हवा जल मिट्टी तथा जन्तु यह पहुंदों पर यह पाई जाते हैं यह गर्म तथा नमस्तानों पर सरलता से उग जाते हैं कि क्या आपने कभी सोचा कि जो खाना होता है निकी भूजन उसे रेफ्रेजरेटर रेनकी फ्रीज में क्यों रखते हैं क्योंकि जो फंजाई होते हैं वे कम तापमान पैप्रदी नहीं कर पाते हैं इसलिए खाना खराब नहीं होता है और उसे फ्रीज में रखते हैं फंजाई तंतु में होते हैं लेकिन जो इस्ट होता है वह एक कोस्की होता है वह इसका एक्षफ सने अपवाद है लंबी पतली धागी नमा सनसने होती इनमें, जिनने कवक तंतु या हैफी कहते हैं, कवक तंतु के जाल को माइसलियम कहा जाता है, कुछ कवक तंतु सतत नलिकाकार होते हैं, जिनमें बहु गेंदर की कोश का दिरभी सैटोपलाज में भरा होता है, जिनने संग कोश की कवक त संथों में पट्टी होती हैं फंजाई की कोश्गावित्थे में काइटिन तथा Чल क्आइज ठस्टाइड होते हैं 2016 मुरत पोस्ती जो मुलित सब्स्टेंस होते हैं पदारत उनमे से घुलंसी लगार्जी पदार्वाय। कि असलिए ये दिए नए मिलत जिवी भी कहा जाता है जो फंजयाई सजीव पॉंधों तथा जनत общем पर अब देखे विजानु तबेसडियम विजानु द्वारा होता है विविन्ने विजानु सुष्वस्थ संदसमाओं में तन होते हैं जिनने फलन का या फूटिंग बॉडी कहा जाता है लेंगिंग चक्र में निंगल के 305 होते हैं नमबर एक कौनकौन सा देखेगा प्लाज्म गेमी केरियो कहते हैं जबकि अगला है युगमकों में मियोसिस के करण अगुणित बीजानु बनते हैं अलंग एक जनन में संयोज संगम के दौरान दो अगुणित कवक्तंतु आपस पास पास आते हैं और सनलेद फ्यूज हो जाते हैं ठीक है अब अबसे मिल जाते हैं कुछ फंजाई म कोशिकां में संलेन के तुरंत बाद जो है एक द्वीगुणित कोशिका बन जाती है जैसे फंजाई स्कमा स्टीज में एक मध्यवर्ति केंद्र की अवस्ता एंड प्लस न अर्थात एक कोशिका में दो केंद्रक बनते हैं ऐसी परिचित को केंद्रक युगमन कहते हैं ठीक कि उसमें दो केंद्रक पाइं जाता है बाद में पैत्रक केंद्रक शनलेन हो जाते है और कोशिका बन जाती है फंजाई जो है उसमें फूतिवजान पनते हैं कवागजाल की आकारे की विजाणू बनने की तथा फलनकाय बनने की विदी जगत को विविन्य वर्गों में विवक्त करने का आधार बना अर्था जो उसकी फ्रूटिंग बॉड़ी है उसके सनस्ना है कवागजाल है इस सब के आधार पर जो किंग्डम फंजाई है उससे वि अध्वा पॉंधों पर अविकल्पी परजिवी के रूप में पाई जाते हैं कवग जाल जो है अपट्टी बहुत इंपोटेंट है जो फाइको माइसलिम होता है कवग जाल ठीक है वह क्या होता है अपट्टी की तथा बहु के इंद्रगी होता है इसमें कवग जाल होता है लेंगे जनन चलव जानु अरथन के अध्वा जाती होता है इस्वा जाती होता है और जाती निकाऊटबन होता है सब्सक्राइब पत्तियों में अगला जो मेंबर से इसे सामने तर थेली फंजाई का जाते हैं क्या करते हैं सेक फंगस जो है एक पूस की इस सेकरों मैंसीज के लावा बहुत बहुत की पैने से लिए इसमें पाए जाते हैं और ये म्रत जीवी अब अगटन अभगटक परजवी अत्वा सलव रागयान की पऊसुविस्टा घंजा बाते है heartfelt मं यह ऐख़लनों को स्कास में जो है अंतरजाति रूप से उत्पन्न होते हैं ठीके यह एक बाचन में ऐस्ताई को जो IK एक वचन में एसकस कहते हैं विविन ने प्रिकार की फलनका यानि लगे होते हैं जन्हें इसको कार्प कहा जाता ठीक है इसको मैंस्टीज की फ्रूटिंग बड़ी तो इसको कार्प करता और इनके एक्जामपल है एसपर्जिलस ग्लेव सेफ्स तथा नियुरोस्पूरा बहुत इंपूर्टेंट नियुरोस्पूरा का उपयोग जैव रासान सब्सक्राइब करते हैं अब देखिएगा इस वर्ग में आने वाले जो भी मॉरिल्स और ट्रुफल जोएं खाने योगे होते हैं इन्हें सुस्वाद भोजन समझा जाता है अगला मेंबर इसमें बेस्ट्रिमाइस टीज इसमें सभी परिकार के मस्रूम व्रैकेट फंजय आते हैं यह मिट्टी में लठे तथा ब्रक्ष के चुड़ों और सजी पादबों के अंदर परजीवी के रूप में उखते हैं जैसे किट्ट तथा कंड जिसे समट कहते हैं कवगजाल जो है इसके में मर्स होते हैं कवगजाल साके तथा पटी होता है इसमें अलंगिक दिद्वारा इसमें लेंगिक जन नहीं होता इसमें लेंगिक अंग नहीं होते हैं लेकिन इसमें प्लाजम होगि उन्ये सब्सक्राइब जीवानों अब बेस्ट डियम जो है cash studio वहर Seven काय में लगे रहते हैं जिसे इस पिरिव्我 का जाता है बेस्टियो मैस्तिस उसकी फ्रूटिंग बोडिको बेस्टियो कार पड़को का दो सकते हैं ठीके उसके सामनिधम्य है और पक्सिणिया अब आप यहां पर इंके डियाग्राम देख सकते हैं आगे देखते हैं जो बेस्ट इमाइस सटीज है इसके सामानुदारण हमने आपको बताए अगरिकेस से मस्रूम कहते हैं और पक्ष्णिया जो है इस वाइस जो कॉज करता है अगला मेंबर से है वह है जुट माइस टीज इसे प्राया अपूर्ण का वह कहते हैं क्यों कि इसम लहें यह द्तफा का एक जनण प्रावस्ता पाई जाती है जबकि इन फंजाइं की लुप में रखा जाएगा जाएगा तो उसे मुझित वर्ग में रख दिया जाएगा जो होता है वर्ग फंझाई का उसमें सदस्टेत होते हैं उंचीत प्रावसता mix प्रचा का पता अलग जाए है तो इसे इसमें कुछ सदस्य मरत जवी अरथा मरे वे जो सड़ेगे ले तो उनमें पाई जाते हैं अत्वा पर जिव पाये जाते हैं लेकिन उसने जो इदिकांग सदस्य होते हैं वह अफिस्ट के अगला है पादब जगत प्लांटी इंगनम पादब जगत में वे सभी पादब आते हैं जो ब्लेडर वाड और वीनस व्राइट्राइब कीडवक्स ही पहुंते हैं अमर बेल कसकटा परजीवी का उतारन है पादब कोशिका में कोश्का वित्य होती है जो जो है से बनी होते हैं और इसके बार में डिटेल हम पढ़ेंगे चैप्टर 3 में ठीक है अब जो प्लांटी इक में उसमें सेवाल ब्राफाइट ट्रेडफाइट जिम्न और एंजोस्वाम आते हैं और पादब में जीवन चक्र में दो सुष्पस्ट अवस्ता है द्विगूडित विजान अद्भृत और अगुनित यगूवद्भित होती है इन दोनों पीड़ों एके बाद एक आती है एक का जाता ठीक है और जो प्रावस्ता जैसे प Rudolph था है स्वर्वलिट होती है उर्खलीन होती है और उसमें जो अगुनित अवस्ता होती है और जिस्ती चिर्जगत विसंपोसी युखरोटिक होते हैं जो बहुत कोशकी और इनमें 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 प्छाटे कि आनतना है है इसमें गुही का में पचाते हैं इनका स्टोरेज करते हैं इनके बार में डिटेल हम प्लांट एनिमेल किंग्डम में पढ़ेंगे चैप्टर 4 में इसलिए यहां पर हम खली इंट्रोडेक्शन देख रहे हैं जो कि आरेज विटिकर का क्लास्पिक अजन था मोनेरा प्रोट अब इनका हम सब्सक्ति पर इचाहिए जो है कभी ने दिखा होगा जो हम होते हैं जीव जन्तू या अगर हम बात करें तो कभी-कभी जुखाम या फ्लू हमने देखा है उनका कारण सामने तर जो यह मैक्लोप्स होते हैं वाइरस होते हैं अब आप यहां दे सकते हैं पर द देख लेते हैं फिर हम आपको डिखेंगे तो जो फर्स देखते हैं वाइरस के बार में वाइरस वे वास्तव में जीवन नहीं होता है अर्थात हम यह कहेंगे कि जो वाइरस होता है वह कोसिका जीवित कोसिका की बाहर एक निस्क्री अवस्ता में रहता है जैसा है वैसा ही पढ़ा रहेगा जैसे ही वह जीवित कोस्का के अंतरगत आता है या जीवित कोस्का की कॉंटेक्ट माता है वाइरस ठीक है फर्स टॉपिक हम पढ़े रहे हैं वाइरस की बारे में धांसे समझेगा वाइरस निसक्रियता है कोस्का की बाहर जीवित जीव जनतुते अगर दू कोटिन का इंटबाना करके बहुत से जो घी होते हैं फ़ेक्शन कोउज करता है ठीक है क्योंकिसे क평प्रक्स कलैक्स नंहीं होती है क्रिस्टलल फ़ॉम में पाई जाते है रवастьता मैं कोस्ट का में कि कौंट्रेंच जैसे हो संक्रमेध गरता है ठीक है जो मेजवान को सिक वाइरस करते हैं विस अर्था विसेला वाइरस विसेरा तलर्पदार्थ जो जिमित्री युवान वस्क थे इनने 1892 में तंबाकु में मोजेक रोग के जो है रोगाणू का पहचान की थी जिन्हें वाइरस नाम दिया था इसका माप बैक्टरिया से भी छोटा होता है क्योंकि यह तर्षी जो फ्रोफ़िल्टर होता है उससे भी निकल जाते हैंद लो एम इसे व्याठीक के पहुंत में रस अगर स्वस्थ तंभागों के पहुंद में डाला जाया तो उसे भी और संक्रिपित करने में शक्षम होता है इस रस को जो इतरल था इसको कंटेजिनियम वाइनाम फ्लूडम यानि की संक्रामा के जिवितरल कहा था MW वेंसर निकले था अब WM Stanley 1935 ने बताया कि जो वाइरस को क्रिस्टलाइज किया जा सकता है और इसे रवे मुखिता जो है प्रोटीन के बने होते हैं ठीक है यह अपनी विस्टम एजवान को इसका के बाहर निसके रहते हैं वाइरस जो है अविकल्पी परचिवी है इसका कोई विकल्प नहीं है अर्था जब यह जीजन्त के कॉंट्रेक्ट वाइगा तब ही अपना कारे कर पाएगा वाइरस में प्रोटीन के अतरिकdoo आन fan से कदारती वहते है जो RNA अथवा DNA हो सकते हैं किसे भी वाइरस में RNA तथा DNA दोनों नहीं होते है ठीक है वाइरस केंद्रक प्रोटीन जिससे नु वाला लड़ी वाला आरेनी अथवा DNA होगा और किसमें भी दोनों नहीं पाया जाते हैं जीवान भूजी जीसे कहते हैं वहां पर अटेक करता है प्राया अब यहां पर पहले हम आपको इसका डाइग्राम दिखाते हैं परस्ट है टीम्वी जो वैको मोजाइक वाइरस तंबा हमें नहीं वायरा है है और दूसरी ओर दैसा फेका Davis थो हूट होता है और अब प्रोटीन के आरण तो जो है पसिट का जाता है वाईरस के और यह चोटी-चोटी उप इकाईों से बना होता है से कैस्व मियर कहते हैं ठीक है पेटी को सब्सक्राइब करता है यह पेटी कांग कुंडलित अथवा बहुत फलक जामिती के रूप में होते हैं वायरस से जो है मम्स चेचक हरफीस अधा एनिफ्रेंजा नामक रोग होते हैं मनुस्टे में एड्स भी वायरस के कारण ही होता है अब आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि जो मनुस्टे में एड्स होता है कौन से वायरस के कारण होता है पौधों में मोजेक बनना पत्तियों का मोड़ना तथा कुंचन पीला होना और सिराइसपस्ट बोना तथा अउरुद्ध ब्रधी का होना इसके प्रमुख लक्ष जो वायरस से भी चोट्जा था जिस जो जो है पोटीटो यस्पेंडल ट्युपाबढल में जो है नहीं होता है इसलिए यह वैरण का नाम दिया गया है वाइडि पॉस फारे औरने का आन्वegen भार कम होता है सारे सब्सक्राइब इंपोटेंट हैं तो अगला है प्रोसंग से कहते हैं आधने चिकत्सकों ने कुछ संग्रामक नियूरोलोजिकल बिमारियां जो है असमानी रूप से फोल्ड प्रोटीन वाले कारक द्वारा जो प्रेसिद होती है इने देखा था इन कारकों का आकार वायरस के समान ही था इन कारों को जो है प्रोसंग कहा जाता है ठीक है प्राणियों में होने वाले सबसे उल्लेखिने बिमारी जो है वोवाइन स्पंजिफॉन एंसिफेलोपैथी जिसे आम तोर पर मवेसियों में मैटिका और रोग कहा जाता है यह होता है प्राणियों में ठीक है और मनुस्य में इसके समहानी जो प्रियॉंस से रोग होता है उससे कहते हैं स्यार जैकॉफ डिजीज अर्थाद स्रीज फेल्ड जैकॉफ ठीक है अब वायरस में आरेन और प्रोटीन दोनों पाई जाते हैं वायरोइट्स में केवल आरेने पाई जाता है प्रोटीन का कोड नहीं पाई जाता और प्रियॉंस में प्रोटीन पाई जाता है आरेने नहीं पाई जाता ठीक है अगला है लाइकेन लाइकेन जो है सेवाल था कवक के सहजीवी अर्थाद पारसपरिक उपयोग जो पारसपरि सेवाल जो है कवक अर्थात फंजाई के लिए भोजन संस्क्राइशित करता है और जो कवक सेवाल के लिए आसरे देता है तथा खनिज और जलकाव सुसन करता है इस शहवान सहवास इतना घनिस्ट होता है कि अगर प्रकृति में लाइकेन को देख ले तो आप बता नहीं सकते कौन सा भाग जो है सेवलांस और कौन सा कवाका ठीक है और जो लाइकिन होता है वह प्रदोसर्ण का बहुत अच्छा संक्यत होता है अर्थाते प्रदोसरी छेत्र में नहीं योगते हैं तो हमारा चेप्टर कंपीट हुआ यहां पर देखते हैं अगला चेप्टर